से रिक्वेस्ट है कि आप ज़रूर इस वीडियो को पूरा अंत तक देखें और सुनें और इस स्टेप को फॉलो करें तो आप आसानी से फैमिली विजिट वीज़ा पर अपने फैमिली फैमिली में किसी भी आदमी को बुला सकते हैं। सबसे पहले हम आपको यह जानकारी दे दें कि फैमिली विजिट वीज़ा का भी दो टाइप होता है, एक सिंगल एंट्री वीज़ा और दूसरा मल्टीपल एंट्री वीज़ा। तो आप किस तरह से फैमिली को बुलाना चाहते हैं पहले यह डिसाइड कर ले वीज़ा अप्लाई करने से पहले। अगर कोई ऑनलाइन फैमिली विजिट वीज़ा के लिए अप्लाई करना चाहता है तो सबसे पहले उसे मेरे बताए गए ऑनलाइन कुछ स्टेप को आपको फॉलो करने के बाद आसानी से आप फैमिली विजिट वीज़ा के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आइए आपको उन स्टेप को बता दें जिससे आप आसानी से ऑनलाइन फैमिली विजिट वीज़ा के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले हम आपको रिलेटिव के नाम बता दें जिसे आप saudi arabia के अंदर बुला सकते हैं। इकामा होल्डर का हस्बैंड या वाइफ होना चाहिए। अगर फीमेल है तो उसे हस, उसका हस्बैंड होना चाहिए, अगर मेल है तो उसका वाइफ होना चाहिए। दूसरा, उसका बेटा या फिर बेटी होना चाहिए। तीसरा, उसका पेरेंट्स माता या पिता होना चाहिए। चौथा, इकामा होल्डर अपने सास या ससुर को भी बुला सकता है। इकामा होल्डर अपने ब्रदर, ब्रदर का वाइफ और उसके बच्चे को भी बुला सकता है। इसी प्रकार इकामा होल्डर अपने सिस्टर, सिस्टर का हस्बैंड और उसके बच्चे को भी बुला सकता है। इसी प्रकार इकामा होल्डर अपने साला या साली को भी विजिट वीज़ा पर बुला सकता है। बताए गए लिस्ट में इकामा होल्डर जिसे चाहे फैमिली विजिट वीज़ा पर उसे बुला सकता है। और वीज़ा के लिए डॉक्यूमेंट का क्या रिक्वायरमेंट होगा उसे भी आप जान लें। सबसे पहले जो इकामा होल्डर अपने फैमिली मेम्बर को बुलाना चाहता है, कम से कम उसका पास पासपोर्ट का वैलिडिटी छः महीने का होना चाहिए और इकामा होल्डर का इकामा का वैलिडिटी कम से कम तीन महीने होना चाहिए। इकामा होल्डर का नंबर अबशर प्लेटफॉर्म में लॉगिन होना चाहिए। हम अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वह लिंक दे देंगे जिसके माध्यम से आप फैमिली विजिट वीज़ा के एप्लीकेशन तक पहुंच सकते हैं। नहीं तो आप गूगल पे वीज़ा मोफा G O V dot S A type करके भी उस एप्लीकेशन पे पहुंच सकते हैं। इसके बाद सर्विस फॉर रेसिडेंस ऑप्शन को सिलेक्ट करना होगा। रेसिडेंस ऑप्शन को सिलेक्ट करने के बाद आपको सिस्टम में और उसमें पूछे गए डिटेल को फिल करने के बाद एप्लीकेशन को सबमिट कर सकते हैं।
या फिर दूसरा ऑप्शन नफाज एप्लीकेशन के माध्यम से भी रिक्वेस्ट कर सकते हैं। इसमें सबसे पहले आपको अपना इकामा नंबर इंटर करना होगा। उसके बाद आपको अवसर प्लेटफॉर्म के डिटेल्स को इसमें फिल करना होगा। फाइनली आपके मोबाइल पर ओटीपी आएगा। ओटीपी को वेरिफिकेशन करने के बाद आप एलिजिबल हो सकते हैं। अकाउंट वेरीफाई करने के बाद स्क्रीन पर जो नंबर दिखाई दे रहा होगा उसके माध्यम से नफात एप्लीकेशन को अप्रूव करना होगा। इसके बाद एप्लीकेशन का नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें आप अपना कंपनी का फुल डिटेल देख सकते हैं, जिसमें आपको कंपनी का नाम और कंपनी का आईडी दिखाई देगा। उसके बाद आप वीज़ा ऑब्जेक्टिव ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे, जिसमें अरबिक का वर्ड ज़ियारा अफराद इस सेंटेंस का तर्जुमा होगा visit visa for family member. इसके बाद आप नेक्स्ट ऑप्शन को सिलेक्ट करें या फिर आप अपना वीज़ा नंबर को फिल कर सकते हैं या फिर ब्लैंक छोड़ सकते हैं, यह ऑप्शनल होता है। इसके बाद आपको ऐड ऑप्शन पर क्लिक करना होगा, जिसमें विजिटर विजिट करने वाले पर्सन का पासपोर्ट डिटेल को फिल करना होगा, जिसमें उसका नेशनलिटी को सिलेक्ट करना होगा। इसके बाद इंग्लिश में विजिटर का पासपोर्ट पर जो नाम लिखा होगा वह इंटर करना होगा। डेट ऑफ बर्थ इंटर करना है। विजिटर का जेंडर सेलेक्ट करना है। विजिटर का ऑक्यूपेशन यानी पेशा को सिलेक्ट करना है। अगर किसी केस में अगर वह आपका वाइफ हो तो इसमें आप हाउस वाइफ ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आप अपना मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस को फिल करना होगा। इसके बाद रिलीजन और रिलेशन, इकामा होल्डर और विजिटर का रिलेशन को मेंशन करना होगा। इसके बाद विजिटर का पासपोर्ट डिटेल जैसे passport number, passport type, passport issue date, passport expiry date, passport issue palace को भरना होगा। उसके बाद आपको विजिटर का वीज़ा इंफॉर्मेशन डिटेल्स को भरना होगा, जैसे विजिटर किस जगह पर आ रहा है, वह किस जगह पर एंट्री करेगा, अवेलेबल लिस्ट में से आपको भरना है। इसके बाद वीज़ा का टाइप सिंगल एंट्री वीज़ा है या मल्टीपल एंट्री वीज़ा है, इसको सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद ऐड ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। आपके जानकारी के लिए बता दें, सिंगल एंट्री वीज़ा का टाइम पीरियड 30 दिनों का होता है और आप इसे ऑनलाइन 8 बार एक्सटेंशन करवा सकते हैं। प्रत्येक एक्सटेंशन का टाइम पीरियड 30 दिनों का होगा। इस प्रकार एक सिंगल एंट्री वीज़ा पर विजिटर saudi arabia के अंदर अधिक से अधिक 270 दिन तक रह सकता है बिना एग्जिस्ट लगाए हुए।
अगर वह इकामा होल्डर मल्टीपल एंट्री वीज़ा के लिए सेलेक्ट करता है तो इस इस वीज़े का ड्यूरेशन 90 दिनों के लिए होता है और इसके बाद विजिटर को saudi arabia से एग्जिट करने की आवश्यकता होती है। इसके बाद फिर से री एंट्री कर सकता है और वह अगले 90 दिनों के लिए रुक सकता है। इस प्रकार मल्टीपल Visit वीजा का टोटल ड्यूरेशन तीन सौ पैंसठ दिनों का होता है। इसके बाद आप इस एप्लीकेशन को प्रिंट करवा सकते हैं। दोस्तों, मेरे चैनल को आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है। आप saudi arabia से रिलेटेड नए नए न्यूज़ को सुनना पसंद करते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, मेरे वीडियो को लाइक कर दे और मेरे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर।